भारत कनाडा विवाद के बीच इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। कनाडा द्वारा भारत से अपने 41 डिप्लोमेट को अब वापस बुला लिया गया है। भारत द्वारा की गई सख्ती के बाद कनाडा द्वारा ये फैसला लिया गया है, क्योंकि भारत ने 10 अक्टूबर तक ही उन्हें समय दिया था कि वो अपने 41 डिप्लोमेट को वापस बुला ले। इसी के बीच ये सबसे बड़ी खबर आ रही है कि भारत की सख्ती के बाद कनाडा द्वारा अपने 41 डिप्लोमेट को वापस बुला लिया गया है। बता दें कि भारत और कनाडा के बीच विवाद लगातार बढ़ता जा रहा है। इसके बीच भारत द्वारा बड़े फैसले लिए गए कनाडा के लिए और इसी के बीच था कि वो अपने बासठ डिप्लोमेट में से कनाडा इकतालीस डिप्लोमेट को वापस बुला ले और कनाडा द्वारा आज ये फैसला लेते हुए अपने 41 डिप्लोमेट को वापस बुला लिया गया है। कनाडाई विदेशी मंत्री मलानी जोली ने गुरुवार को बताया कि भारत में कनाडा के बासठ में से 41 डिप्लोमेट को हटा दिया गया है। हालांकि 21 कनाडाई राजनयिक भारत में ही रहेंगे। जॉली ने कहा कि कनाडाई राजनयिकों को डिप्लोमेटिक इंस्टीट्यूट छीने जाने का खतरा मंडरा रहा था। हालांकि जॉली ने कहा कि राजनयिक छूट हटाना अंतर्राष्ट्रीय कानून के विपरीत है और इसी कारण कनाडा भारतीय राजनयिकों के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं करेगा। आतंकी निज्जर की हत्या के आरोप लगाने के बाद भारत और कनाडा के बीच विवाद बढ़ता ही जा रहा है। दरअसल कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की तरफ से अपनी पार्लियामेंट में एक बयान जारी किया गया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत का खालिस्तानी समर्थक निज्जर की हत्या में हाथ है। बिना सबूत के उन्होंने ये बयान दे दिया। इसके बाद भारत ने सख्ती दिखाई कि उनकी गरिमा को ठेस पहुंचाई गई है। ये बड़ी खबर आ रही है। इसके बाद भारत ने कनाडा के लिए कुछ बड़े फैसले लिए थे। उन्होंने सबसे पहले जो कनाडाई नागरिक है उनका वीजा जो है वो रद्द कर लिया था। निश्चित काल के लिए ये वीजा अभी तक भी रद्द है। किसी भी कनाडाई नागरिक को भारत का वीजा नहीं मिलेगा। अगले आदेश तक ये जो गाइडलाइंस है वो जारी रहेंगी। इसी के साथ उन्होंने कनाडा को अपने 41 राजनयिकों को वापस बुलाने के लिए कहा था। 10 अक्टूबर तक का समय दिया था। हालांकि समय रेखा बढ़ गई और कनाडा द्वारा आज ये फैसला लेते हुए अपने 41 राजनयिकों को यानी कि डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया गया है। भारत सरकार ने कनाडा से दर्जनों डिप्लोमेट को देश से वापस बुलाने के लिए कहा था। इस पूरे घटनाक्रम में परिचय लोगों के मुताबिक नई दिल्ली ने ओटावा से कहा है कि उसे 10 अक्टूबर तक लगभग 40 राजनयिकों को वापस बुलाना होगा। हालांकि भारत सरकार ने इस मामले को लेकर किसी तरह का बयान जारी नहीं किया था।
ये फाइनेंशियल टाइम की एक रिपोर्ट के मुताबिक कहा जा रहा था। अखबार ने कहा था कि कनाडा के भारत में बासठ राजनयिक है और भारत ने कहा था कि कुल संख्या इकतालीस कम हो जानी चाहिए। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो द्वारा खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के पीछे भारत सरकार के होने का आरोप लगाने के बाद दोनों देशों के बीच सब कुछ ठीक नहीं दिखाई दे रहा। इस वजह से नई दिल्ली और ओटावा के बीच राजनयिक संबंध अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गए हैं और अब भारत ने सख्ती दिखाई थी कि अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया जाए। इसके बाद अब कनाडा द्वारा अपने इकतालीस डिप्लोमेट को वापस बुला लिया गया है। अब दोनों देशों के बीच के विवाद को समझ लेते हैं। कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने कनाडाई संसद में एक बहस के दौरान आरोप लगाया था कि कनाडा के राष्ट्रीय सुरक्षा अधिकारियों के पास ये मानने के कारण है कि भारत सरकार के एजेंटों ने हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को अंजाम दिया है, जो सरे के गुरु नानक सिख गुरुद्वारा के अध्यक्ष भी थे। हालांकि भारत ने दावों को सिरे, सिरे से खारिज कर दिया है और इसे बेतुका भी बताया था। भारत सरकार ने कहा है कि कनाडा ने निज्जर की हत्या के दावे के समर्थन में अभी तक कोई सार्वजनिक सबूत नहीं दिया है। विदेश मंत्री एम जयशंकर ने हाल ही में कहा था कि कनाडा के साथ चल रही समस्या देश में आतंकवाद, उग्रवाद और हिंसा के संबंध में सरकार ढिलाड़ के कारण कुछ वर्षों से बनी हुई है। विदेश मंत्री ने कहा कि मौजूदा स्थिति को गतिरोध नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि भारत सरकार इस मुद्दे के संबंध में कनाडाई पक्ष द्वारा साझा की गई किसी भी प्रासंगिक बात पर विचार करने के लिए तैयार है। आपको बता दें कि अब इस मसले में जो भारत द्वारा बड़ा फैसला लिया गया था, उसके बाद इकतालीस राजनयिकों को अब कनाडा द्वारा वापस बुला लिया गया है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो कनाडा और भारत विवाद के बीच में आ रही है। आपको बता दें कि जस्टिन ट्रूडो के दिए गए बयान के बाद पूरे विश्व भर में इस बयान की निंदा की गई और भारत द्वारा कहा गा, कहा गया कि अगर प्रधानमंत्री के पास भारत के खिलाफ किसी तरह का सबूत है तो वो पेश करें, लेकिन कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की तरफ से फिर अपने बयान से पलटते हुए कहा गया कि उन्होंने ऐसा नहीं कहा कि भारत उन, उनका, उनका मतलब किसी की गरिमा को ठेस पहुंचाना नहीं था, लेकिन वो इस मसले में भारत सरकार और भारत एजेंसियों का सहयोग मांग रहे थे, लेकिन इस बयान को गलत तरीके से लिया जा रहा है। वो इस मसले में सिर्फ सहयोग मांग रहे हैं। इसी को लेकर भारत द्वारा जो बड़े फैसले लिए गए, सबसे पहले तो अपने जो भारतीय नागरिक हैं उनको कनाडा में विजिट करते हुए अपनी सुरक्षा का ध्यान रखने के लिए कहा गया। फिर वहां जो हिंदू संगठनों के लोग रह रहे हैं उनको भी अपनी सुरक्षा का ध्यान रखने के लिए कहा गया। फिर हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया। इसके बाद भारत द्वारा कनाडा के सिटीजन जो हैं उनका वीजा अनिश्चित काल के लिए रद्द भी कर दिया गया और साथ में ही अपने 41 डिप्लोमेट्स को वापस बुलाने के लिए कहा। भारत ने तर्क दिया था कि कनाडा और भारत में दोनों तरफ एक ही संख्या के डिप्लोमेट्स होने चाहिए। सो कनाडा में जो भारतीय डिप्लोमेट है उनकी संख्या कम है भारत के मुकाबले में। सो भारत ने भी कनाडा के 41 डिप्लोमेट को वापस बुलाने के लिए कहा था और आज कनाडा द्वारा उन्हें वापस बुला लिया गया है। हुक्म जारी कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि बासठ डिप्लोमेट में से 41 डिप्लोमेट को वापस बुलाने के लिए कहा था और बाकी के डिप्लोमेट्स यहीं पर रहकर काम करेंगे। सो ये मसला कितनी देर तक चलता है ये तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन इस पर अब भारत सरकार की क्या प्रतिक्रिया होगी ये जानने के लिए जुड़े रहें Dainik Savera के साथ।